बच्चों परिंदों को अंडे खाने वाले जानवरों का डर होता है इसलिए अंडे देने के लिए उन्हें महफूस जगा की ज़रूरत होती है इसी तरह अंडों में से बच्चे निकलते हैं तो बच्चों को खाने वाले जानवरों का डर होता है क्यूंकि बच्चों में खुद की इफाज़त करने की ताकर नहीं होती गौसले की वज़ा से बच्चों की इफाज़त होती है इसलिए परिंदे गौसले बनाते है ये गौसले बनाने के लिए परिंदे घास फूस और तिनकों का इस्तेमाल करते है इसके अलावा कपास, दोर या सुतली के तुकड़े भी इस्तेमाल करते हैं इसलिए घौसले अंदर से नर्म और गर्म होते हैं और तमाम परिंदों के घौसले यकसा या एक जैसे नहीं होते बच्चों, क्या आपने बया नामी परिंदे का घौसला देखा है? वो अपना घौसला पानी के करीब काटेदा जाडियों में तयार करता है वो जाडियों की कुछ शाके पानी के उपर रहती है और जो उची शाके होती है, वहाँ वो अपना घौसला तयार करता है ताके अंडे खाने वाले जानवरों का डर महां बहुत कम होता है और उन जानवरों को महां तक पहुशने के लिए बहुत दिक्कत आती है बच्चों, दर्जी परिंदा चिडिया गोरिया से छोटा होता है वो घौसले के लिए बड़े पत्ते वाली जाड़ी का इंतिखाब करता है जाड़ी के करीब करीब के पत्तों को सी कर वो घौसला बनाता है सीने के लिए वो धागे की जगा बारी बेल का इस्तिमाल करता है वो छोटा सा घौसला छोटे परिंदे के लिए काफी होता है झाल